नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों आज के इस वीडियो में रोजगार से संबंधित सभी खबरों के बारे में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली खबर लेते हैं, इसमें शिक्षक भर्ती व प्राचार्य के पदों पर बड़े पैमाने पर भर्ती की तैयारी है। तो शिक्षक और प्राचार्य के बहुत सारे पद खाली पड़े हैं। यूपी एच ई एस सी को अधियाचन मिलने का इंतजार है। तो कौन से पद है? देखिए, प्राचार्य के 290 पद है यहाँ पे, और असिस्टेंट प्रोफेसर के उनतालीस सौ पदों पर होनी है भर्ती, और इन दोनों के लिए अधियाचन जैसे ही मिलेगा विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। आपको पहले भी मैं इसके बारे में बता चुका हूँ कि असिस्टेंट प्रोफेसर की जो नई भर्ती आ रही है वो उनतालीस सौ पदों की आ रही है। इसकी पहले जो भर्ती हुई है ग्यारह सौ पचास पदों पर हुई थी, जिसके लिए ज्वाइनिंग चल रही है। अभी कई विषयों के छात्र ज्वाइन कर चुके हैं और एक दो विषयों के छात्रों को ज्वाइन करना है। विज्ञापन संख्या सैंतालीस के तहत वो भर्ती थी और अब जो भर्ती आएगी विज्ञापन संख्या पचास के तहत आएगी। जो प्राचार्यों के 290 पद हैं, इनमें स्नातकोत्तर महाविद्यालय पुरुष के एक सौ चौंतीस व स्नातकोत्तर महाविद्यालय महिला के 30 पद हैं और स्नातक महाविद्यालय पुरुष के 105 एवं स्नातक महाविद्यालय महिला के 21 पद शामिल हैं। गेट 2021 की परीक्षा 5 से 14 फरवरी तक होगी। गेट एक एग्ज़ाम होता है जिसके थ्रू, जिसमें बीटेक बीई के लोग बैठते हैं और इसके थ्रू एमटेक में एडमिशन मिलता है। तो आईआईटीज़ में एडमिशन एमटेक करना है तो इसी के थ्रू एडमिशन मिलता है। और इसमें इस पर बदलाव किया गया है। इसमें दो नए विषय पर्यावरण विज्ञान व इंजीनियरिंग और मानविकी तथा सामाजिक विज्ञान को भी शामिल किया गया है। तो ये पहली बार किया गया है, इस तरह की विषय इसमें पहले शामिल नहीं होते थे। अगली खबर टीजीटी 2016 के जीव विज्ञान विषय की है। 304 पदों पर जीव विज्ञान विषय के पद भरे भरने थे, इसके लिए आवेदन कराया गया था टीजीटी 2016 में, लेकिन इसकी परीक्षा नहीं हुई थी। और जो टोटल आवेदन हुए थे वो सिक्सटी सेवन थाउजेंड फाइव आवेदन इसमें हुए थे। बोर्ड ने उनका आवेदन आवेदन को यह कहकर निरस्त कर दिया था कि यह विषय हाई स्कूल के पाठ्यक्रम में शामिल नहीं है।
हाई कोर्ट ने 13 फरवरी 2020 को भर्ती करने का आदेश दिया। इसके बाद बोर्ड ने भर्ती निरस्त का अपना आदेश वापस ले लिया। बोर्ड की ओर से कहा गया कि 5 जून को लिखित परीक्षा कराकर चयन प्रक्रिया कराई जाएगी, लेकिन उसके पहले कोरोना के कारण लॉकडाउन लग गया। तब से अभ्यर्थियों को लिखित परीक्षा की तारीख जारी होने का इंतजार है। डिप्टी सीएम से वार्ता करेंगे शिक्षणेतर कर्मचारी। तो इसमें पुरानी पेंशन, पदोन्नति के साथ वेतन वृद्धि, चिकित्सा भत्ता जैसी बहुत सारी मांगे हैं। इनको लेकर आंदोलनरत शिक्षणेतर कर्मचारी एक बार फिर सक्रियता बढ़ाने वाले हैं और कोरोना संक्रमण काल में आंदोलन स्थगित करने वाले कर्मचारी अगस्त में लखनऊ कूच करने की तैयारी कर रहे हैं। वह उच्च शिक्षा मंत्रालय का प्रभार देख रहे deputy CM doctor Dinesh Sharma से लंबित मांगों को लेकर निर्णायक वार्ता की तैयारी कर रहे हैं। डिप्टी सीएम का रुख देखने के बाद कर्मचारी आंदोलन का आंदोलन की रूपरेखा तय करेंगे। प्रदेश के माध्यमिक विद्यालयों में पचास हजार के लगभग शिक्षणेतर कर्मचारी कार्यरत हैं। वह योग्यताधारी कर्मचारियों को शिक्षक पद पर पदोन्नति देने, राजकीय कर्मचारियों के समान 300 दिनों के अवकाश का नकदीकरण, चिकित्सा भत्ता, आवास की सुविधा, प्रबंध समिति में भागीदारी, पुरानी पेंशन बहाली, कर्मचारियों की नियुक्ति पर लगी रोक हटाने जैसी मांगों को लेकर आंदोलनरत है। मांगे पूरी करवाने के लिए 28 व 29 जनवरी को शिक्षा निदेशालय प्रयागराज पर कर्मचारियों ने प्रदर्शन किया था। उन्हें मार्च में लखनऊ में प्रदर्शन करना था, लेकिन कोरोना संक्रमण के चलते लॉकडाउन के कारण आंदोलन स्थगित कर दिया गया। इधर अनलॉक घोषित होने पर कर्मचारी आंदोलन की गति देने में जुट गए हैं। यही LT Grade की भी खबर है, देख लेते हैं इसको। नियुक्ति को निदेशालय का घेराव करेंगे चयनित नियुक्ति के लिए निदेशालय का घेराव चयनित करने वाले हैं। इसके तहत 28 जुलाई को अभ्यर्थी शिक्षा निदेशालय प्रयागराज का घेराव करेंगे। उचित आश्वासन न मिला तो बेमियादी सत्याग्रह शुरू कर देंगे। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने LT Grade के तहत 15 विषयों की भर्ती निकाली थी, जिसमें पाँच महीने पहले पंद्रह से तेरह विषयों का रिजल्ट जारी किया जा चुका है। इसमें चार हज़ार दो सौ चौवालीस का चयन हुआ है, लेकिन उनको ज्वाइनिंग नहीं मिल रही है और सत्यापन के लिए बोला जा रहा है कि सत्यापन के बाद ज्वाइनिंग मिलेगी। तो अभ्यर्थी अब काफ़ी परेशान हो चुके हैं और अब शांत रहने के बजाय न्याय के लिए आवाज़ अपनी बुलंद करना चाहते हैं। लेकिन होता क्या है, ढोल के तीन जो अभ्यर्थी जो होते हैं धरना प्रदर्शन करते हैं, लेकिन उनको वहाँ पे आश्वासन मिलता है, उसके बाद वो वापस चले आते हैं। इस बार थोड़ी ज़्यादा उन्होंने परिश्रम करने की सोची है, कमर कस ली है और 28 तारीख को एक बड़ा आंदोलन करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इसमें भी बहुत ज़्यादा छात्र पहुँचने वाले नहीं हैं, क्योंकि जो जाने वाले छात्र हैं, एक तो कोरोना का काल है, दूसरी उनके अंदर उदासीनता है। छात्र घर बैठ के व्हाट्सएप पे ही रिजल्ट लेना चाहते हैं, धरने प्रदर्शन में जाने से परहेज करते हैं, क्योंकि अगर ये बयालीस सौ चौवालीस छात्र एक दिन भी घर से निकलकर आयोग या निदेशालय रिजल्ट के लिए जब आयोग जाना था तब आयोग नहीं गए कभी, जब निदेशालय जाना था तो अभी भी ये एक दिन सीधे यह मानकर चलें कि आज मुझे ज्वाइनिंग करने जाना है और ये सीधे के सीधे निदेशालय पहुँचे बयालीस सौ चौवालीस, तो वहाँ पे इनका काम तेज़ी से हो सकता है, क्योंकि काफ़ी दबाव बनेगा शासन के ऊपर। लेकिन ऐसा हो नहीं सकता। जब रिजल्ट नहीं निकाला जा रहा था या फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं किया जा रहा था तब भी कई आंदोलन किए, लेकिन बस वही गिने चुने प्रयागराज के आसपास के जो लोग होते हैं वही पहुंचते हैं, बाकी लोग नहीं पहुंचते हैं। हाँ, जब सबके पास समस्याएं होती हैं, सबके पास अपनी अपनी समस्याएं होती हैं, क्यों प्रयागराज धरने में क्यों नहीं जा सकते हैं, इसके लिए एन नंबर ऑफ रीजन्स होते हैं सबके पास। लेकिन जैसे ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट आती है, सबके सब दो दिन पहले ही प्रयागराज पहुंच जाते हैं। तो उसी तरह से करना पड़ेगा कि ये मान के चलें कि सीधे ज्वाइनिंग करने जा रहे हैं, चार हज़ार दो सौ चौवालीस को निदेशालय पहुंचना होगा, तब इनका ये धरना, ये आंदोलन प्रभावी होगा। तो दोस्तों ये थी आज की update. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई update के साथ। धन्यवाद।